Hey guys, how's the Josh? मैं हूं चेतन फ्रॉम Gaming Josh और ये है एक क्विक गाइड। मैंने जब Realme 7 का आज वीडियो डाला था कि कैसे आ, कैसा है इसका परफॉर्मेंस और PUBG Mobile का कोरियन वेरिएंट जब हम खेल रहे हैं तो कैसा इसका फ्रेम रेट है, तब काफ़ी कमेंट्स आए थे कि हमने लास्ट टाइम भी पूछा था, आपने वीडियो नहीं बनाया, मैंने शायद मिस कर दिए थे वो कमेंट्स। सब लोग ये पूछ रहे हैं कि कोरियन वेरिएंट install कैसे करें, क्योंकि कोरियन वेरिएंट PUBG का यहाँ पर आपको नहीं मिलने वाला Play Store में। ये कभी आया ही नहीं था Play Store में, क्योंकि ये सिर्फ बना है वहाँ के लोकल यूज़र्स के लिए और उनके ऐप स्टोर्स में अलग से मिल जाता है। अगर आपका कंट्री सेट है कोरिया तो मिल जाएगा, नहीं तो यहाँ पर अगर आप कोई और कंट्री में हो तो आप नहीं ले पाओगे, नहीं डाउनलोड कर पाओगे। तो there is an external way. External way में एक ये कन्फ्यूजन है, काफ़ी लोग को पता है कि APK download करके कैसे install करना है ऐप, वो बहुत ही सिंपल होता है। तो जब आप PUBG Korean सर्च करेंगे गूगल में तो ये फर्स्ट लिंक जो यहाँ पर आ रहा है अप टू डाउन नाम की जो साइट है, मैं ये साइट ज़्यादा ट्रस्ट करता हूँ क्योंकि एटलीस्ट मैंने आज तक बहुत बार यहाँ से बेंचमार्क ऐप्स डाउनलोड किए हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर ये वाला ऐप भी मैंने डाउनलोड किया है। तो यहाँ पर आप आके डाउनलोड दबाएंगे तो वो डाउनलोड तो स्टार्ट हो जाएगा। This is an XAPK file, you need to download the official up to down Android app in order to install it. तो ये सबसे बड़ी बात है यहाँ पर आपको ध्यान में रखने के लिए कि ये XAPK है। XAPK और APK में थोड़ा सा फ़र्क रहता है। ये फ़र्क है कि XAPK में जो इंस्टॉलर फाइल होती है उसके साथ साथ थोड़े और मीडिया फाइल्स और वो सब एडेड होती हैं। तो ये काइंड ऑफ एक जिप फाइल समझ सकते हैं, जो आप विंडोज़ में हम लोग जिप फाइल देखते हैं उसकी तरह यहाँ पर ये एक अलग से फाइल वर्जन आता है। इसलिए अब मैं अगर इसके डाउनलोड्स में जाऊँ मेरे, तो ऑलरेडी मैंने डाउनलोड तो कर रखा है। हाँ, अगर मैं अपने फाइल मैनेजर में आपको दिखाता हूँ, वहाँ से तो मैंने निकाल दिया था। तो फाइल मैनेजर में डाउनलोड्स में अगर हम जाएंगे यहाँ पर तो आपको दिख जाएगा कि मैंने PUBG Mobile का KR Korean variant download कर रखा है ऑलरेडी। और उसके साथ साथ देखिए जे जो मैं बोल रहा था वही यही मैंने अप टू डाउन साइट से ही लिया था। अब आपको install करने के लिए क्या करना है, पहले डाउनलोड के लिए तो मैंने आपको बता दिया अप टू डाउन साइट में सीधा साइट भी खोल सकते हो अप टू डाउन, नहीं तो मैं लिंक तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे ही रहा हूँ, या तो आप गूगल में सर्च कर लो और आपको ये लिंक मिल जाएगी। अब एक्चुअली मैं ऐप को install करना हो तो क्या करना है आपको, क्योंकि यूजुअली अब क्या होता है, आपको मैं फिर से अगर अपने फाइल मैनेजर में जाके दिखा दूँ, यहाँ पर मैं टैप कर रहा हूँ तो पैकेज इंस्टॉलर, APK इंस्टॉलर तो मैं बताऊंगा क्या है, ये पैकेज इंस्टॉलर है, यहाँ से install हो जाता है। बट ये XAPK है, XAPK के लिए आपको यहाँ पर अप टू डाउन का APK install, install download करना पड़ेगा। तो अप टू डाउन यहाँ पर टाइप कीजिए एंड ये पहला वाला जो ऐप है APK installer by up to down, वो डाउनलोड कीजिए, वो मैंने कर दिया है। तो ये रहा इसका इंटरफेस, बहुत सिंपल यूज़ है इसका और कुछ करना ही नहीं है, सिर्फ दो स्टेप है। यहाँ पर तीन ऑप्शन है, तीनों में से आपको ये दोनों तो वैसे भी कोई काम के नहीं। मैनेज ऐप्स में एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि आपको पता चल जाएगा कि कौन से ऐप में आपके पास डेटा है। ये देखिए OBB मतलब इसके अंदर डेटा है, तो आप इसको एक पूरा पैकेज के जैसे निकाल के अपने दूसरे फ़ोन में भेजना हो तो, किसी फ्रेंड को देना हो तो फाइल दे सकते हैं, तो उनको अलग से गेम के अंदर जाके डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फाइल्स की।
तो ये अलग बात है। हमको करना है install, install ऐप्स, और यहाँ पर आपको जो भी ए पी केज आपके डाउनलोडेड है अपने फ़ोन में वो सारे यहाँ पर दिख जाएंगे। ए पी के के साथ साथ XAPK भी। इस पर हम टैप करेंगे XAPK, यहाँ पर अनजिप कर रहा है। जैसे मैं बोल रहा था ना, ये जिप फाइल की तरह एक पूरा पैकेज की तरह आता है, तो उसको वो अब अनजिप करेगा। अनजिप करने के बाद वो उसको install करेगा। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, कुछ भी आपको कन्फ्यूजन की ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है सोचने की ज़्यादा। बस क्योंकि एटलीस्ट मैं ट्रस्ट करता हूँ अप टू डाउन साइट को, इसलिए मैं वो मेंशन कर रहा हूँ। बाकी तो बहुत सारे और भी तरीके होते हैं इसको install करने के, मगर मैं अप टू डाउन इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि आपको दो ईजी ऑप्शन है। पहली बात रहेगा उसके वेबसाइट में जाके आपको फाइल डाउनलोड करना और एक ये ऐप में आके इसको install करना। Do you want to install? Yes, और उसके बाद वो अब install कर रहा है। एंड याद रखिएगा ये PUBG mobile Korean version है जिसमें भी टेंसेंट का, टेंसेंट के अंडर की एक कंपनी का हाथ है, मगर यहाँ पर हम PUBG mobile ग्लोबल वर्जन इसलिए नहीं खेल रहे क्योंकि वो गवर्नमेंट ने बैन किया है। गवर्नमेंट ने इस कोरियन वर्जन को बैन नहीं किया क्योंकि ये ऑलरेडी इंडिया में कभी अवेलेबल था ही नहीं, तो इसमें प्राइवेसी की इश्यूज रहेंगी नहीं, तो वो एक डिफरेंस है। यहाँ पर अब ये देखिए, ये ग्लोबल और ये कोरियन ग्लोबल आपके सामने, इट्स गोइंग ऑफ क्योंकि बैन हो गया है। अभी भी खुल रहा है, फ्रैंकली अभी गेम खुल रहा है बट मैं नहीं खोल रहा। ये रहा PUBG mobile Korean variant जो अब इजीली ओपन हो जाएगा अगर आप वहाँ मेरा जो यहाँ पर मैंने मेथड मेंशन किया था उसके थ्रू अगर आप install कर रहे हो तो इट्स क्वाइट ईजी वैसे, क्योंकि आ, कोई भी ज़रूरत नहीं है आपको हेडेक की, और बस जाके यहाँ से साइड में से डाउनलोड कर दीजिए इस ऐप को, डाउनलोड, और वो जाएगा आपके डाउनलोड में। तो मेरे में तो अगेन पूछ रहा है क्योंकि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। उसके बाद जाके आपको Play Store में जाके यहाँ पर ये अप टू डाउन बस सर्च कर दीजिए और आपको मिल जाएगा APK इंस्टॉलर, और वो ओपन करके आप जाके install ऐप्स में जाके install कर सकते हैं। So it's a very simple process, कोई भी हेडेक या कन्फ्यूजन की ज़रूरत नहीं है आपको, बहुत ही सिंपली ऐप खुल जाएगा और आप आराम से PUBG mobile Korean variant खेल सकते हैं। जब तक क्या पता सर्वर साइड अगर बैन हो रहा हो तो कोरियन वर्जन का और ग्लोबल वर्जन के सेम सर्वर्स हो सकते हैं, तो तब आप ना खेल पाओ। बट लेट्स सी क्या कैसे होने वाला है सिचुएशन, और क्या कोरियन वर्जन के सर्वर्स अलग है वो हमें तक अभी तक तो पता नहीं, शायद तो सेम ही रहेंगे। मैं ऐसे नहीं कह रहा कि अलग है और आप पक्का खेल पाओगे, बट क्या पता अगर ना हो तो at least you can enjoy Korean version, क्योंकि यार अलग गेम्स बहुत सारे ट्राई कर लिए, कोई भी अच्छा गेम नहीं है, और हमारे टेस्टिंग के लिए भी कोई गे, कोई भी गेम ऐसा नहीं है जो हम एक्चुअली यूज़ करके अच्छे से फ़ोन्स को टेस्ट कर पाएँ। So that's it guys, this was a quick guide, और आपको ईजी अंडरस्टैंडिंग के लिए ये वीडियो बनाया मैंने क्योंकि बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि कैसे इसको install करना है। सो आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगा। अगर लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Gaming Josh को। Keep the josh high, see you in my next video.